Hello friends, welcome to crazy GK trick. दोस्तों, weekly करंट अफेयर की हमारी सीरीज़ को आगे बढ़ाते हुए आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे 29 अक्टूबर से लेकर 4 नवंबर तक के सभी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर को। काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है, वीडियो को आप एंड तक ज़रूर देखिएगा। फ्रेंड्स, अगर आपको देखिए Monthly Current Affairs की PDF डाउनलोड करना है तो आप crazy GK trick application download कर लीजिए, वहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा। साथ ही कमेंट बॉक्स में भी मैंने लिंक पिन कर रखा है, वहाँ पर क्लिक कर कर भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स, बिना किसी देरी के हम लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। देखिए, इस वीक का पहला इंपॉर्टेंट करंट अफेयर आता है, भारत का पहला शहर कौन सा है जिसे यूनेस्को ने सिटी ऑफ लिटरेचर के रूप में मान्यता दी है? काफ़ी इंपॉर्टेंट है देखिए क्वेश्चन ये। यूनेस्को ने हाल ही में विश्व शहर दिवस पर 55 रचनात्मक शहरों की नवीनतम सूची जो है वो जारी करी है, जिसमें से भारत के शहर देखिए ग्वालियर और कोझिकोड को यूनेस्को क्रिएटिव सिटीज़ नेटवर्क कार्यक्रम के अंतर्गत देखिए शामिल किया है। केरल में कोझिकोड शहर जो है वो भारत का पहला शहर है जिसे यूनेस्को ने साहित्य शहर मतलब सिटी ऑफ लिटरेचर के रूप में मान्यता दी है। ध्यान रखिएगा कौन सा है, कोझिकोड। इसी के साथ साथ यूनेस्को ने मध्य प्रदेश के देखिए ग्वालियर शहर को सिटी ऑफ म्यूजिक के तौर पर मान्यता दी है। ये चीज़ भी आप ध्यान रखिएगा, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ग्वालियर की हम बात कर रहे हैं फ्रेंड्स, तो देखिए संगीत के सम्राट तानसेन की जन्मस्थली कहा जाता है ग्वालियर को। तानसेन को ध्रुपद गायन शैली के लिए जाना जाता है। ये दोनों चीज़ें ध्यान रखिएगा। सिटी ऑफ लिटरेचर के रूप में किसे मान्यता दी गई है? कोझिकोड शहर को, और सिटी ऑफ म्यूजिक के तौर पर ग्वालियर शहर को देखिए मान्यता दी गई है। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पर देखिए हमने यूनेस्को क्रिएटिव सिटीज़ नेटवर्क की बात करी, UCCN की। तो ये यूनेस्को का एक प्रमुख शहर कार्यक्रम है जिसकी शुरुआत 2004 में हुई थी। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पर सी आंसर बिल्कुल सही होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। किस भारतीय ने wild life photographer of the year 2023 का पुरस्कार जीता है? किसने जीता है? देखिए फ्रेंड्स, बेंगलुरु निवासी 10 वर्षीय विहान तलिया विकास को लंदन में wild life photographer of the year 2023 जो है वो दिया गया है। किसे? विहान तलिया विकास को। सी आंसर यहाँ पर सही होगा। इन्हें ये पुरस्कार जो है कृष्ण की नक्काशी के साथ देखिए ली गई मकड़ी की तस्वीर के लिए प्रदान किया गया है। Friends, wild life photographer of the year पुरस्कार की बात करते हैं तो देखिए ये प्रतियोगिता जो है लंदन में प्राकृतिक इतिहास संग्रहालय द्वारा देखिए आयोजित की जाती है। इस प्रतियोगिता को ऑस्कर ऑफ फोटोग्राफी के नाम से भी जाना जाता है। अगर हम बात करें कि wild life photographer of the year का पुरस्कार जीतने वाली पहले देखिए भारतीय कौन थे, तो फ्रेंड्स वो थी देखिए ऐश्वर्या श्रीधर। इन्हें 2020 में यह पुरस्कार जो है वो प्रदान किया गया था। 2023 में देखिए विहान तालिया विकास ने यह पुरस्कार जो है वो जीता है। सिर्फ 10 वर्ष की आयु में देखिए इन्होंने ये पुरस्कार जो है वो जीता है। ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है फ्रेंड्स हमारा, ब्रिटिश एकेडमी बुक प्राइज 2023 किसे प्रदान किया गया?
तो हाल ही में फ्रेंड्स, भारत में जन्मी लेखिका नंदनी दास को उनकी पुस्तक courting India, England, Mughal India and the origin of empire के लिए ये पुरस्कार जो है वो दिया गया है। इस बुक में देखिए उन्होंने मुगल दरबार में इंग्लैंड के पहले राजनयिक अभियान के माध्यम से बताई गई ब्रिटेन और भारत की सच्ची मूल कहानी को वर्णित किया है। किसे दिया गया है ये प्राइज़? नंदनी दास को दिया गया है उनकी बुक कोर्टिंग इंडिया के लिए। ब्रिटिश अकादमी बुक पुरस्कार की हम बात कर रहे हैं तो देखिए साहित्य के क्षेत्र में दिए जाने वाला पुरस्कार है जिसकी स्थापना कब हुई थी? 2013 में हुई थी। किसके द्वारा यह पुरस्कार दिया जाता है? ब्रिटिश एकेडमी के द्वारा यह पुरस्कार जो है वो दिया जाता है। इस पुरस्कार को देखिए पहले नायफ अल रोडेन पुरस्कार के नाम से जाना जाता था। ध्यान रखिएगा, नंदनी दास को 2023 ब्रिटिश एकेडमी बुक प्राइज से सम्मानित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं फ्रेंड्स। हाल ही में किस राज्य में बन्नी उत्सव मनाया गया है? किस राज्य में देखिए मनाया गया? आंध्र प्रदेश में। आंध्र प्रदेश के देखिए कुर्नूल जिले में पारंपरिक बन्नी उत्सव का आयोजन जो है वो किया गया। यह उत्सव जो है दशहरा की पूर्व संध्या पर देवरगट्टू गांव में आयोजित होता है। इस उत्सव के दौरान पार्वती और शिव की जुलूस मूर्तियों को नेरानेकी के पहाड़ी मंदिर में लाया जाता है। इसी के साथ साथ इस उत्सव में लाठियों से होने वाली एक लड़ाई भी देखिए शामिल होती है, जहां पर प्रतिभागी जो है दो देवताओं को अपने कब्जे में लेने की कोशिश करते हैं। ऐसा माना जाता है कि देवता की मूर्ति को जो गांव जीत लेता है उन गांव में समृद्धि देखने को मिलती है। तो ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, हाल ही में आंध्र प्रदेश में बन्नी उत्सव जो है वो सेलिब्रेट किया गया। अगला क्वेश्चन आता है, हाल ही में संत सिंगाजी का मेला किस राज्य में आयोजित किया गया? तो सिंगाजी का मेला देखिए किस राज्य में आयोजित किया गया? मध्य प्रदेश में। मध्य प्रदेश के निमाड़ क्षेत्र मतलब खंडवा में देखिए प्रसिद्ध संत सिंगाजी मेले का आयोजन किया गया। इस मेले के दौरान भक्त सिंगाजी महाराज की समाधि स्थल पर दर्शन करने के लिए आते हैं। संत सिंगाजी की बात करते हैं तो देखिए ये मध्य प्रदेश निमाड़ के प्रसिद्ध संत थे। संत सिंगाजी को निमाड़ का कबीर के नाम से भी जाना जाता है। साथ ही में इन्हें पशु रक्षकों के एक देवता के रूप में भी पूजा जाता है। ध्यान रखिएगा, संत सिंगाजी का मेला किस राज्य में आयोजित किया गया? मध्य प्रदेश में। मध्य प्रदेश में देखिए और भी बहुत सारे मेले लगते हैं, जैसे कि जल बिहारी का मेला छतरपुर में लगता है, गरीबनाथ का मेला जो कि शाजापुर में आयोजित किया जाता है, व्यापार मेला जो कि ग्वालियर में सेलिब्रेट होता है, पीर बुधन का मेला शिवपुरी में आयोजित होता है। तो ये भी आप ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारा, निम्नलिखित में से कौन एडेलगिव हुरुन इंडिया परोपकार सूची 2023 में शीर्ष स्थान पर आए? तो फ्रेंड्स एडेलगिव हुरुन इंडिया परोपकार सूची 2023 जो है वो जारी की गई है। देखिए इस सूची में बताया जाता है कि किस व्यक्ति ने कुल कितना दान किया है। तो अगर हम देखिए पुरुषों की बात करें तो पहले स्थान पर देखिए कौन रहा है? IT company HCL technology के देखिए फाउंडर और चेयरमैन शिव नडार। शिव नाडार जो है ये देखिए पहले स्थान पर रहे। दूसरे स्थान पर विप्रो के संस्थापक अजीम प्रेमजी रहे और तीसरे स्थान पर रहे रिलायंस इंडस्ट्री के चेयरमैन मुकेश अंबानी।
तो यहाँ पर देखिए शिव नाडार बिल्कुल सही आंसर होगा। वहीं पर ही हम देखिए सर्वाधिक दान करने वाली अगर महिला की बात करें तो ये सूची भी जारी की गई। इस सूची में देखिए सामाजिक कार्यकर्ता रोहिणी नीलेकणी जो है वो देखिए पहले स्थान पर रही हैं, जो कि इन्फोसिस के को फाउंडर जो हैं नंदन नीलेकणी उनकी पत्नी है। ये चीज़ भी आप ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हाल ही में केरल ज्योति पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है? ये भी देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। केरल सरकार द्वारा देखिए केरल राज्य में देखिए तीन बहुत ही इंपॉर्टेंट पुरस्कार जो है वो प्रदान किए जाते हैं, केरल ज्योति पुरस्कार, केरल प्रभा पुरस्कार और केरल श्री पुरस्कार। हाल ही में ये तीनों पुरस्कार जो है देखिए घोषित किए गए हैं। इन तीनों में सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे बड़ा पुरस्कार होता है केरल ज्योति पुरस्कार। ये जो पुरस्कार है केरल सरकार द्वारा दिए जाने वाला सर्वोच्च नागरिक सम्मान है, जिसकी स्थापना कब हुई थी? 2021 में हुई है। पहली बार ये पुरस्कार जो है एम टी वासुदेवन नायर को दिया गया था। ये चीज़ ध्यान रखिएगा। हाल ही में देखिए 2023 केरल ज्योति पुरस्कारों की घोषणा की गई, जिसमें एक व्यक्ति को केरल ज्योति पुरस्कार, दो व्यक्तियों को केरल प्रभा और पांच व्यक्तियों को केरल श्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट केरल ज्योति पुरस्कार की बात करते हैं तो केरल ज्योति पुरस्कार 2023 दिया गया है टी पद्मनाभन को। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, बी आंसर यहाँ पर सही होगा। टी पद्मनाभन को यह पुरस्कार जो है मलयालम साहित्य के क्षेत्र में उनके योगदान के लिए प्रदान किया गया है। ठीक है फ्रेंड्स, ध्यान रखिएगा, टी पद्मनाभन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। भारतीय निर्वाचन आयोग द्वारा तैयार किया गया एनकोर सॉफ्टवेयर में एनकोर का पूर्ण रूप क्या है? देखिए हाल ही में इस तरीके के क्वेश्चन जो है एग्जाम में देखने को मिल रहे हैं, इसलिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। भारतीय निर्वाचन आयोग ने उम्मीदवार और चुनाव प्रबंधन के लिए एक सॉफ्टवेयर जो है वो डिज़ाइन किया है, जिसका नाम क्या है? एनकोर। एनकोर का देखिए यहाँ पर फुल फॉर्म क्या है? Enabling communications on real time environment. यह सॉफ्टवेयर जो है रिटर्निंग अधिकारियों को उम्मीदवार के नामांकन, मतदाता मतदान, मतदान गिनती, परिणाम और डेटा प्रबंध की प्रक्रिया हेतु देखिए सुविधा प्रदान करता है। ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, भारतीय निर्वाचन आयोग द्वारा तैयार किया गया एक सॉफ्टवेयर एनकोर का पूरा नाम क्या है? Enabling communications on real time environment. B answer यहाँ पर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, हाल ही में किस देश की अदालत ने भारतीय नौसेना के आठ पूर्व अधिकारियों को मौत की सजा सुनाई है? तो देखिए फ्रेंड्स, काफ़ी दुखद घटना देखने को मिली। पश्चिमी एशियाई देश कतर की देखिए अदालत ने भारतीय नौसेना के आठ पूर्व अफसरों को मौत की सज़ा जो है वो सुनाई है। इन अफसरों को यहाँ देखिए सज़ा जो है वो जासूसी के कथित आरोप में देखिए दी गई है। भारत में देखिए काफ़ी ज़्यादा विरोध देखने को मिल रहा है। ध्यान रखिएगा किस देश की अदालत ने, कतर की अदालत ने। सी आंसर यहाँ पर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हाल ही में कॉलिंस डिक्शनरी ने वर्ड ऑफ द ईयर 2023 किसे चुना है? तो वर्ड ऑफ द ईयर देखिए दिया गया है एआई को। एआई का पूरा नाम जो है वो आप सभी को पता ही है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस।
डी आंसर यहाँ पर सही होगा। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो है ये देखिए क्या है, एक कंप्यूटर या फिर कंप्यूटर नियंत्रित रोबोट बोल सकते हैं या फिर एक सॉफ्टवेयर बोल सकते हैं, जो कि मानव मस्तिष्क की तरह ही देखिए बुद्धिमानी से सोचने वाला या बनाने की एक विधि है। ठीक है, अगर हम देखिए 2022 की बात करें कि कॉलिंस डिक्शनरी ने वर्ष 2022 का वर्ड ऑफ द ईयर देखिए क्या चुना था, तो वो था फ्रेंड्स पर्मा क्राइसिस, जो अस्थिरता और असुरक्षा के युग को इंगित करता है। तो 2022 का भी ध्यान रखिएगा और 2023 का भी ध्यान रखिएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हाल ही में सचिन तेंदुलकर का स्टेच्यू किस स्टेडियम में लगाया गया है? तो देखिए फ्रेंड्स, काफ़ी देखिए चर्चा में रहा। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने मुंबई के देखिए वानखेड़े स्टेडियम में सचिन तेंदुलकर का स्टेच्यू का देखिए हाल ही में अनावरण किया है। इस स्टेच्यू को 14 फीट का देखिए बनाया गया है। किसने देखिए इस मूर्ति को बनाया है? अहमदनगर के मूर्तिकार प्रमोद कांबली ने। सचिन तेंदुलकर ने देखिए इसी मैदान में अपना रणजी ट्रॉफी डेब्यू जो है वो किया था और पहले मुकाबले में सचिन ने शतक बनाया था। और 2013 में वेस्टइंडीज़ के खिलाफ देखिए अपने करियर का आखिरी मैच भी उन्होंने वानखेड़े स्टेडियम में ही खेला था। तो इसी स्टेडियम में देखिए सचिन तेंदुलकर के देखिए स्टेच्यू का हाल ही में अनावरण किया गया। ध्यान रखिएगा, Wankhede stadium Mumbai. One day cricket में सबसे तेज 100 विकेट लेने वाले खिलाड़ी कौन हैं? तो देखिए फ्रेंड्स, पाकिस्तान के तेज गेंदबाज शाहीन अफरीदी जो है वो वनडे में सबसे तेज 100 विकेट लेने वाले फास्ट बॉलर गेंदबाज बन गए। शाहीन अफरीदी ने सिर्फ इक्यावन मैचों में 100 विकेट जो है वो कंप्लीट करे हैं। शाहीन अफरीदी ने ऑस्ट्रेलिया के तेज गेंदबाज मिचेल स्टार्क का रिकॉर्ड जो है वो तोड़ा है, जिन्होंने बावन मैच में 100 विकेट लिए थे। तो वनडे में फास्टेस्ट 100 विकेट लेने वाले देखिए खिलाड़ी कौन बने हैं? शाहीन अफरीदी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Breaking the mould reimagining India's economic future book किसके द्वारा लिखी गई है? किसके द्वारा देखिए इस पुस्तक को लिखा गया है? भारतीय रिजर्व बैंक के पूर्व गवर्नर रघुराम राजन और अर्थशास्त्री रोहित लांबा ने देखिए ब्रेकिंग द मोल्ड बुक जो है वो लिखी है। हाल ही में देखिए इस बुक का अनावरण किया गया। इस बुक में भविष्य में भारत की आर्थिक प्रगति के बारे में देखिए लिखा गया है। साथ ही में विश्व की प्रमुख अर्थव्यवस्थाओं की तुलना में भारत के सामने आने वाली महत्वपूर्ण चुनौतियों पर भी प्रकाश डाला गया है। साथ ही में ध्यान रखिएगा, पिछले साल रघुराम राजन की बुक फॉल्ट लाइंस ने Financial Times business book of the year का अवार्ड भी जीता था। अगर हम रघुराम राजन की देखिए इंपॉर्टेंट बुक की बात करते हैं तो ध्यान रखिएगा I do what I do इनके द्वारा लिखी गई है। इसके अलावा द थर्ड पिलर जो है वो रघुराम राजन के द्वारा लिखी गई चर्चित पुस्तक है। ठीक है, तो ये सारी बुक ध्यान रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इनसे रिलेटेड एग्जाम्स में क्वेश्चन जो है वो पूछे भी जाते हैं।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हाल ही में किसे दूसरा रोहिणी नैयर पुरस्कार जो है वो प्रदान किया गया है? किसे प्रदान किया गया है? सामाजिक कार्यकर्ता दीनानाथ राजपूत को छत्तीसगढ़ में आदिवासी महिलाओं के जीवन को बदलने में मदद करने के लिए रोहिणी नैयर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। ये दूसरा रोहिणी नैयर पुरस्कार है। इससे पहले ये पुरस्कार जो है सैत्रिचम संगतम को देखिए दिया गया था। ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा। रोहिणी नैयर पुरस्कार जो है ये देखिए फ्रेंड्स ग्रामीण विकास में उत्कृष्ट योगदान के लिए प्रदान किया जाता है। ये पुरस्कार जो है दिवंगत अर्थशास्त्री डॉक्टर रोहिणी नैयर की स्मृति में प्रदान किया जाता है, जिनका 2021 में निधन हो गया था। 2022 में देखिए पहली बार दिया गया था सैत्रिचम संगतम को और 2023 में दिया गया है दीनानाथ राजपूत को। ठीक है, डी आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारा। हाल ही में रॉबर्ट फिको किस यूरोपीय देश के प्रधानमंत्री नियुक्त किए गए हैं? तो किस देश के देखिए प्रधानमंत्री नियुक्त हुए हैं? स्लोवाकिया। स्लोवाकिया जो है ये देखिए यूरोपीय महाद्वीप में स्थित एक देश है जिसकी राजधानी क्या है? ब्राटिस्लावा। यहाँ पर रॉबर्ट फिको की बात करते हैं तो चौथी बार देखिए स्लोवाकिया के प्रधानमंत्री नियुक्त हुए हैं। बी आंसर यहाँ पर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, हाल ही में भारतीय स्टेट बैंक ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? तो किसे नियुक्त किया है? महेंद्र सिंह धोनी को। एसबीआई ने देखिए टीम इंडिया के पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी को अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है। महेंद्र सिंह धोनी एसबीआई के मार्केटिंग और प्रमोशनल कैंपेन के लिए नियुक्त किए गए हैं। इससे पहले देखिए जो चिप्स की ब्रांड है लेस, उसके भी देखिए ब्रांड एम्बेसडर के रूप में नियुक्त हुए हैं एम एस धोनी और हाल ही में एसबीआई के भी देखिए ब्रांड एम्बेसडर के रूप में नियुक्त किए गए हैं। ध्यान रखिएगा यहाँ पर महेंद्र सिंह धोनी बिल्कुल सही आंसर होगा। पहला एआई सेफ्टी समिट 2023 का आयोजन किस देश में किया गया? किस देश में किया गया? देखिए फ्रेंड्स ब्रिटेन में। एआई सेफ्टी समिट 2023 का आयोजन हाल ही में देखिए ब्रिटेन में किया गया। इस सम्मेलन में Britain, America, France, Indonesia, Saudi Arab जैसे कई देश शामिल हुए। भारत की ओर से भारत की ओर से इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री राजीव चंद्रशेखर ने देखिए इस सम्मेलन में पार्टिसिपेट किया था। इस सम्मेलन के दौरान एआई के वैश्विक भविष्य और एआई के जोखिमों पर चर्चा की गई। एआई मतलब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। ठीक है फ्रेंड्स, ध्यान रखिएगा, पहले एआई सेफ्टी समिट 2023 का आयोजन कहां पर किया गया? ब्रिटेन में। नेक्स्ट आता है देखिए क्वेश्चन, हाल ही में दुनिया का सबसे ऊंचा परमाणु अनुसंधान रिएक्टर किस देश में स्थापित किया गया? तो किस देश में देखिए स्थापित किया गया? दक्षिण अमेरिका देश बोलीविया में। बोलीविया में दुनिया के सबसे देखिए ऊंचे परमाणु अनुसंधान रिएक्टर की स्थापना की गई। यह अनुसंधान रिएक्टर समुद्र तल से 4000 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है।
बोलीविया जो है ये देखिए दक्षिण अमेरिका महाद्वीप में स्थित एक लैंडलॉक देश है, जिसकी राजधानी क्या है? लापाज है। ठीक है फ्रेंड्स, ध्यान रखिएगा बोलीविया। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। संयुक्त सैन्य अभ्यास काजिन 2023 किन देशों के मध्य आयोजित किया गया? तो भारत और कजाकिस्तान की देखिए सेना के मध्य संयुक्त सैन्य अभ्यास काजिन 2023 का सातवां संस्करण जो है वो आयोजित किया गया। इस सातवें संस्करण का आयोजन जो है वो कहाँ पर किया गया? कजाकिस्तान में किया गया। इसका उद्देश्य क्या है? दोनों देशों के मध्य रक्षा सहयोग और द्विपक्षीय संबंधों को बढ़ावा देना। इस बार देखिए इसलिए भी ये खास है क्योंकि इससे पहले इस युद्ध अभ्यास में केवल दोनों देशों की थल सेना ही पार्टिसिपेट करती थी, परंतु इस वर्ष से वायुसेना को भी शामिल किया गया है। इस युद्ध अभ्यास को भारत और कजाकिस्तान के बीच देखिए 2016 में शुरू किया गया था। तब देखिए इसका नाम जो था वो एक्सरसाइज प्रबल दोस्तिक था। 2018 में देखिए इसका नाम बदलकर काजिन किया गया। 2022 में देखिए इसका छठा संस्करण जो है वो कहाँ पर आयोजित किया गया था? भारत के मेघालय में। और इसके सातवें संस्करण का आयोजन किया गया कजाकिस्तान में। ध्यान रखिएगा भारत और कजाकिस्तान के बीच में आयोजित किया जाता है। देखिए कुछ अगर प्रमुख युद्ध अभ्यास की बात करें तो एक बार जल्दी से नज़र डाल लेते हैं। डेजर्ट नाइट जो है ये भारत और फ्रांस के बीच आयोजित किया जाता है। गरुड़ युद्ध अभ्यास जो है भारत और फ्रांस के बीच आयोजित किया जाता है। बोंगो सागर जो है ये भारत बांग्लादेश के बीच आयोजित किया जाता है। हैंड इन हैंड जो है ये भारत चीन के बीच और इंद्र युद्ध अभ्यास जो है ये भारत और रूस के बीच में आयोजित किया जाता है। ठीक है, इनको भी आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। फीफा वर्ल्ड कप 2034 का आयोजन किस देश में किया जाएगा? तो फ्रेंड्स 2034 में देखिए फीफा वर्ल्ड कप का आयोजन जो है वो किस देश में किया जाएगा? सऊदी अरब में किया जाएगा। हाल ही में देखिए इसकी घोषणा की गई। फीफा विश्व कप जो नेक्स्ट होने वाला है 2026 में, वो कहाँ पर आयोजित किया जाएगा? यूनाइटेड स्टेट, मैक्सिको और कनाडा में। इसके बाद 2030 में आयोजित होगा, जो कि मोरक्को, पुर्तगाल, स्पेन, उरुग्वे और अर्जेंटीना में आयोजित किया जाएगा। एंड 2034 में सऊदी अरब में आयोजित किया जाएगा। फीफा विश्व कप का आयोजन जो है हर चार साल में किया जाता है। इसकी शुरुआत कब हुई थी? 1930 में हुई थी। 2022 में फीफा विश्व कप का आयोजन किया गया था। कहाँ पर किया गया था? कतर में किया गया था और अर्जेंटीना जो थी वो विजेता रही थी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं हम। हाल ही में ओडिशा में खोजी गई अवोस मोटला किस जीव की प्रजाति है? तो शोधकर्ताओं ने ओडिशा की महानदी में मीठे पानी की मछली की नई प्रजाति जो है वो खोजी है। इस नई प्रजाति की मछली का नाम क्या रखा गया है? अवोस मोटला। ये मछली की प्रजाति जो है अवाउस परिवार से संबंधित है। ध्यान रखिएगा, अवोस मोटला किस जीव की प्रजाति है? मछली की। हाल ही में बीएचएल का अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक किसे नियुक्त किया गया है? किसे नियुक्त किया गया है फ्रेंड्स? कोप्पू सदाशिव मूर्ति को। ये आंसर यहाँ पर सही होगा। हाल ही में इन्हें देखिए भारत हैवी इलेक्ट्रिकल लिमिटेड के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया। बीएचएल की बात करते हैं तो देखिए एक महारत्न कंपनी है जिसकी स्थापना कब हुई थी? 1964 में हुई थी। ठीक है, कोप्पू सदाशिव मूर्ति को हाल ही में अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक नियुक्त किया गया।
नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Akhaura Agartala cross border rail संपर्क परियोजना भारत और किस देश के मध्य शुरू की गई है? तो हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और बांग्लादेश के प्रधानमंत्री शेख हसीना ने तीन परियोजनाओं का वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से देखिए उद्घाटन किया। ये तीनों परियोजना जो है भारत की सहायता से देखिए तैयार की गई हैं। कौन कौन सी ये तीनों परियोजना? Akhaura Agartala cross border rail संपर्क परियोजना, इसके अलावा खुलना मोंगला बंदरगाह रेल लाइन और मैत्री सुपर थर्मल बिजली संयंत्र की इकाई का फेज टू। यहाँ पर देखिए हम Akhaura Agartala cross border rail संपर्क परियोजना की बात करते हैं तो इस रेल लाइन देखिए संपर्क परियोजना की कुल लंबाई जो है वो 12 किलोमीटर है, जिसमें से 6 किलोमीटर के आसपास देखिए बांग्लादेश में है और साढ़े पाँच किलोमीटर के आसपास देखिए ये भारत में है, भारत के त्रिपुरा में। ध्यान रखिएगा, भारत और बांग्लादेश के बीच में देखिए ये रेल संपर्क परियोजना है। ये आंसर यहाँ पर सही होगा। नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन आता है, अमृत वाटिका और अमृत महोत्सव स्मारक किस स्थान पर बनाया जा रहा है? कहाँ पर बनाया जा रहा है? देखिए ये नई दिल्ली में। हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नई दिल्ली में मेरी माटी मेरा देश अभियान के देखिए समापन समारोह में अमृत वाटिका और अमृत महोत्सव स्मारक का शिलान्यास किया। इसी के साथ साथ प्रधानमंत्री ने देश के युवाओं के लिए मेरा युवा भारत प्लेटफॉर्म का भी शुभारंभ किया। मेरी माटी मेरा देश अभियान की बात करते हैं तो देखिए इसकी शुरुआत 9 अगस्त 2023 को हुई थी और इसका समापन हुआ 31 अक्टूबर 2023 को। मेरी माटी मेरा देश अभियान के तहत अमृत कलशों के जरिए गांव-गांव से मिट्टी को दिल्ली लाया गया। साथ ही में इस अभियान के जरिए देश के लिए बलिदान देने वाले वीरों को भी श्रद्धांजलि दी गई। मकसद क्या था इस अभियान का? देश की एकता को दिखाना। इसी अभियान के देखिए समापन समारोह के दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नई दिल्ली में अमृत वाटिका और अमृत महोत्सव स्मारक का शिलान्यास किया। कहाँ पर? नई दिल्ली में। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए हमारे इस वीक के सभी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर कंप्लीट होते हैं। आई होप आपने वीडियो को ध्यान से देखा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। साथ ही में Monthly Current Affairs की PDF अगर आप लेना चाहते हैं करंट अफेयर की, उसके लिए crazy gktrick application download कर लीजिए, वहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा। साथ ही कमेंट बॉक्स में भी मैंने लिंक दे रखा है, वहाँ पर भी क्लिक कर कर आप डाउनलोड कर सकते हैं। इसी के साथ साथ अगर आप देखिए crazy gktrick के फाउंडेशन कोर्सेज लेना चाहते हैं तो उसके लिए रूट एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। वहाँ पर आपको देखिए सभी सब्जेक्ट्स के फाउंडेशन कोर्स का ऑप्शन मिल जाता है। जीएस, मैथ्स, रीजनिंग, इंग्लिश सभी सब्जेक्ट्स के देखिए फाउंडेशन कोर्सेज अवेलेबल हैं। बहुत ही नॉमिनल कॉस्ट पर देखिए सारे कोर्सेज अवेलेबल हैं। एक बार रूट एप्लीकेशन डाउनलोड करके ज़रूर देखिएगा। तो फ्रेंड्स आज के बाद इस वीडियो में इतना ही था। मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.